बॉलिवोड एक्टर सोनू सूध इन दिनों काफी सुर्खियों में बने हुए हैं सोनू सिर्फ इस इंडर्श्टरी में अपनी फिल्मों और एक्टिंग के लिए ही नहीं कोरोना काल के दोरान गरीबों और जरूरतमंदों के लिए एक मसीहा के तोर पर सोनू सामने आये थे इस इंडर्श्टरी में भी सोनू बाकी सलेबिडीज के साथ काफी अच्छा बॉन्ड शेयर करते नजर आते हैं चाहे वो एक्टर हो या एक्ट्रेस सोनू सभी के साथ काफी अच्छा बॉन्ड शेयर करते नजर आते हैं सोनू सूत अपने अच्छे कामों की वज़ा से अब किसी भी पहचान की महतास नहीं है उनकी तरिया दिली के किस से अब देश भर में सुनाई जाते हैं लेकिन फिल्मी दुनिया से अभी भी सोनू सूत को छोटे मोटे रोल ही करते हुए देखा जाता है उनका और आश्वरिया राय का क्या संबंध है और आश्वरिया उन्हें भाई क्यों बुलाती हैं आईए आज हम आपको बताएंगे सोनू सूत को मुख्य पहचान फिल्म दवंग में छेदी सिंग के गिरदार से मिली थी इसके बाद उन्हें कई और फिल्मों में इसी तरह के रोल ओफर दुए इसके अलावा वो दक्षिन भारतिय सिनेमा के नियमे सदस्य रही हालाकि उन्हें इनसे फैन फॉलोइंग नहीं मिले आईए अपने टॉपिक पर लोटते हैं और जानते हैं कि आश्वरिया राय और सोनू सूत के बीच क्या कनेक्शन है इस विशे को लेकर जब सोनू सूत से एक इंटर्वियू में बात की गई तो उन्हें बताया बच्चन फैमिली में उनके फेवरेट अमिताब बच्चन है और उनके परिवार की प्रती उनका रिष्टा बहुत ही गहरा है उन्हें बताया कि बच्चन परिवार के सभी लोग बहुत अच्छे हैं जब सेट पर मिलते हैं तो उनसे मिलकर बहुत अच्छा लगता है सेट पर काम करते हुए अमिताब सर अपने लाइन बार बार दोहराते हैं तथा अपिशेग जिसे हम सिनेमा में फिल्मों में देखते हैं वो असल जिन्दगी में वैसे ही है सोनु ने बताया कि फिल्म बुढधा होगा तेरा बाप में अमिताब बच्चन ने उनके पिता का रोल निभाय था फिल्म युवा में अविशेग उनके भाई का किरदार निभाया था वहीं अश्वर्या ने फिल्म जोधा अगबर में सोनु सूथ की बहन का किरदार निभाया सोनु सूथ ने बताया कि अश्वर्या राय सेट पर अपने काम को लेकर काफी एक्टिव रहती हैं सीन खत्म हो जाने के बाद वो ओपन बातचीत करती है वे कहती हैं कि आपको देखती हूँ तो आप मुझे अपने पापा की याद दिलाते हैं लेकिन आपको वता दें कि अश्वर्या राय सोनुसूत को आज भी भाई साहब कहकर बुलाती है बच्चन परिवार से सोनुसूत का रिष्टा करीबी होने के कारण और जोधा अगबर में अपने किरदार की वज़ा से अश्वर्या आज भी सोनुसूत को भाई कहकर बुलाती है वही सोनुसूत भी उनको बहन की तरह सम्मान देते हैं इसी के साथ अभी के लिए इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और साथ ही हमारी चैनल को करें सब्सक्राइब और जुड़े रहें हमारी चैनल नेक्स्ट नाइन लाइक के साथ थन्यवाद